मनसे प्रमुख राज ठाकरे इन्होंने सभी मस्जिद से अजान दिए जाने वाले भोंगों को तत्काल नीचे उतारा जाए, वरना आने वाली तीन मई को यदि कुछ अनहोनी घटना होगी तो उसके लिए राज्य सरकार पूरी तरह से जिम्मेदार होगी, ऐसी चेतावनी दी है। इस बात को लेकर शहर के सामाजिक कार्यकर्ता शब्बीर विद्रोही, इनसे हमारे संवाददाता संजय मीरे इन्होंने बातचीत की है, आइए देखते हैं।
आने वाले तीन तारीख को जिस प्रकार से मस्जिद पे जो भोंगे चल रहे हैं उसको निकालने की बात करते हुए महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के सुप्रीमो राज ठाकरे इन्होंने ऐलान किया है कि यदि तीन तारीख का अल्टीमेटम दिया जाता है, बावजूद उसके यदि वहां से भोंगे नहीं निकाले गए तो सभी लोगों को तैयार रहने की हिदायत उन्होंने दी है। आखिरकार क्या होने वाला है उस आने वाले तीन तारीख को, आइए इस समय हमारे साथ में वरिष्ठ समाज सेवक इस राज्य के शब्बीर विद्रोही जी हमारे साथ में, उनसे जानना चाहेंगे। शब्बीर से ये बताइए कि जिस प्रकार से राज ठाकरे ने ये जो बात कही है कि आने वाले तीन तारीख को भोंगे नहीं निकाला तो हम लोग पूरी तरह से तैयार है, इसका मतलब क्या है और क्या सही मायने में आ, मुस्लिम समुदाय ये भोंगे जो अजान के लिए दिए जाते हैं क्या इतने ज़रूरी होते हैं या भोंगे निकालने वाले हैं, क्या कहना चाहते हो आप?
देखिए, पहले तो आपके दर्शकों का अभिवादन कर दूं, फिर आपके सवाल का जवाब दूं। सवाल जो आपने पूछा है उस सवाल का पहली चीज़ ये है कि उनका विरोध जो है वो भोंगे से है कि अजान से है। अगर भोंगा से है तो भोंगा आलात है जो हमारी आवाज़ को बढ़ाता है। आवाज़ बढ़ाने की अब ज़रूरतें नहीं रह गई है, अब तो आवाज़ खुद बढ़ता जा रहा है। ये पार्टी ख़त्म हो रही है। मुद्दा ये जानते हैं क्या है? मुंह जो है बाल ठाकरे की है, आवाज़ भाजपा की है, तमंचा बाल ठाकरे की है, गोली इसमें जो है मनसे की, ए, वो क्या नाम है, राज ठाकरे का है। ये तो खुद भाजपा का भोंगा बन के बोल रहा है। हम मुसलमानों ने अपने अंतर्गत एक फैसला कर लिया है। अजान आज आज ही आप जाकर देखिए, हमारे आठ दस मस्जिदों में हमने कह दिया कि जब तक परमिशन लो अजान मत दो, वो मान गए। वो परमिशन के लिए पुलिस को रिपोर्ट डाले हैं। जो सुप्रीम कोर्ट ने 28/10/2005 को आदेश दिया है, उसमें साफ कहा है कि 6 बजे सुबह से लेकर 10 बजे रात तक आप लाउडस्पीकर बजा सकते हैं, 10 से लेकर 6 बजे सुबह तक नहीं बजा सकते हैं।
लेकिन विद्रोही साहब, जिस प्रकार से ये तो बजाने का टाइमिंग हो गया, लेकिन जिस प्रकार से इसका जो वॉल्यूम जो रहता है, जो डेसिबल रहता है, वो उसके बारे में क्या इंप्लीमेंट करने वाले हो?
न दिया है, दिया है, उधर सुनिए तो वही तो मैं कह रहा हूं, हम पूरे के पूरे सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अक्षरशः पालन करने के लिए तैयार हैं। कारण यह है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मान करके आस्था के आधार पर हमने मस्जिद के विवाद को खत्म कर दिया जनाब, जबकि सुप्रीम कोर्ट खुद कह रहा है कि हम नहीं जानते कि ये प्रॉपर्टी किसकी है, लेकिन आस्था के आधार पर हम राम मंदिर को देते हैं। हम आगे गए, हम सुप्रीम कोर्ट के हर फैसले को मानने को तैयार हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर सेंट्रल गवर्नमेंट अध्यादेश जारी करे और ये अध्यादेश सबके लिए है। यहाँ भेदभाव की भावनाओं से भावना भड़कती है। अगर सबके साथ एक तरह का बर्ताव हो तो भावना के भड़कने का प्रश्न ही नहीं आता है।
लेकिन हनुमान चालीसा लगाने की बात किया और आपका जो डेसिबल जो आवाज़ रहेगी उससे कहीं गुना अधिक वहां भी लगाने वाले, इसको लेके।
देखिए, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपील तीन लोक उजागर, ये हनुमान चालीसा का यही श्लोक उनको सबक सिखाता है। वो तीनों लोक के उजागर हैं, वो गुण के सागर हैं, इनका नाम लेकर के लड़ाई कराने जा रहे हो, इससे बड़ी बात क्या है। देखिए, हनुमान ने सेवा की है, सबकी सेवा की है, राम की सेवा की है, पतालपुरी से राम को बचाया है। लेकिन एक चीज बता दीजिए, कहाँ हनुमान ने मुसलमान के साथ झगड़ा किया है? किसी शास्त्र में से बता दीजिए ना।
आप आ, आ, विद्रोह विद्रोही साहब, आप मुस्लिम समुदाय को आने वाले तीन तारीख को लेके क्या एहतियात कदम बरतने को लगाओगे? क्या शांति प्रस्तावित करने के लिए कुछ पहल करना चाहोगे?
हम खुद ही शांति से जी रहे हैं, शांति से रहेंगे। मुसलमान झगड़ा नहीं चाहता, किसी किस्म का नहीं चाहता। अपना ईद हम मनाएंगे और सरकार का काम है शांति व्यवस्था स्थापित करने का कार्य करना। सरकार को चाहिए कि अपने चीजों के आधार पर व्यवस्था करे। और मैं ये जानता हूं कि ये केवल इसलिए किया जा रहा है, पहले जमाने में सेवा पर राजनीति चलती थी, अब जातिवाद और झगड़े के आधार पर वोट बचाना और वोट बढ़ाने का नाटक है ये, बाकी कुछ नहीं है। ये एक नारा है, राम मंदिर बन गया, अब दूसरा कोई मुद्दा चाहिए मुसलमान के खिलाफ, इसलिए ये लाउड स्पीकर लाएंगे। बाद में हिजाब था, खिजाब था, सब तो आता ही जाता रहेगा। हम लोगों ने इस परिस्थिति को समझ लिया है और इस चीजों को लेकर चलते हैं। हमारे को मुसलमान का दुश्मन होने वाली सरकार चलती है, लेकिन संविधान का दुश्मन होने वाली सरकार नहीं चलती। और ये सरकार मुसलमान के साथ साथ संविधान की दुश्मन है जो सेंट्रल में है।
बिल्कुल, तो आप थे शब्बीर विद्रोही जिन्होंने बखूबी बेबाकी के साथ ये कहा है कि सरकार अब इस और क्या ध्यान देती है देखने वाली बात होगी। लेकिन एक बात तो तय कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर करना, हिंदी हम वतन के हिंदोस्तां हमारा। रवि भवन से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरा, INBCN NEWS nagpur.
Studio.